हलो, मैं आपको बताने वाला हूँ NLP के बारे में एक Course है इसको बढत Richmond Music अधि इसको की बहुत, इसको बॉलते है इसको बोते हैक सिर्जेद्स नियूरो लिइंडिक्विस्टिक्ट्ज़ प्रोग्रामिंग अर प्रोग्राम्स नियूरो सिस्का मतलब है में या एक ब्रेंड का प्रोग्रामिंग करना भाशा के माध्यम से उसको बोलते NLP कोर्स, तो NLP कोर्स में काफी सारे लोगों ने काफी सारे उसमें काफी सारा मॉडिफिकेशन किया हुआ है, और मैं जो NLP का कोर्स करता हूँ, उसमें NLP है, मतलब जो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, जो ओरिजनल रिसर्च है, वो है, उसके साथ साथ मैं हिपनोसिस भी करता हूँ, हिपनोटिजम, और उसके साथ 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 स्ट्रेस मे जो मेरे वरक्शॉप से थे, तो वो भी उसके साथ में करता हूँ, मैं जो NLP करता हूँ, तो उसमें NLP with हिपनोसिस, stress management, यह प्रोग्राम मेरा होता है, अब यह NLP है क्या, इसमें क्या है कि, concept है कि हमारा जो mind है, इसको, इसके दो भाग है, एक है conscious mind, एक है subconscious mind, conscious mind जो है, वो 10 10 तका है, 10 परसेंट, और subconscious mind जो है, वो है 90 परसेंट, मतलब समझो, हम यह देखते हैं कि यहाँ, आइस बर्थ फिनमन आपको मालम होगा, कि बर्थ की चत्तान, जब समुंदर में रहती है न, तो वो बर्थ की चत्तान का 10 तका हिस्सा जो है न, वो रहता है पानी के ऊपर, और नब्बे तका हिस्सा जो है रहता है पानी के नीचे, हमारा मैन का भी वैसा है, 10 तका जो है वो है conscious mind या चेतन मन, और नब्बे तका जो है, वो है subconscious mind और unconscious mind और वो है अचेतन मन, हम उसको NLP में unconscious mind बोर दे, तब हमारा पुरा कंट्रोल जो है बॉडी का और माइन का वह पूरा कंट्रोल 90% उनकॉशcryos माइन से होते रहा है और पूरा मतलब अपने को जो चलाता है वह यह उनकॉश। तौछ समार में क्या क्या होता है वहां होते है thoughts, विचार, फिर वहां रहते है emotions, emotions में moods, feelings, happiness, satisfaction, अलग-अलग emotions होते हैं, thoughts, अलग-अलग thoughts होते हैं, तो thoughts है, emotions है, moods and feelings है, और पूरी, मतलब पूरे past की अतीत की memories, यारदाष्ट रहते हैं, और वहां से हमारा पूरा भीएवेर होते होते हैं, इसको मैं एक example देना हैं समझने के लिए आपके, तुम्हें ऐसा बूलूंगा है कि हमारा 10% conscious mind है, तो उसको हम बोलेंगे वह घोड़ सवार है, और 90% जो है गोड़ा, गोड़ा 90% उसके ऊपर गोड़ सवार बैठा हुआ है, अब गोड़ सवार नहीं काम नहीं किया, तो गोड़ा 90% वह बहुत उदं कर लेगा, वह कैसा भी उसका वेवार होँगा, उसमें बहुत energy भी है, उसको लाइन पर लगाना, ठीकाने पर लगाना, काम पर लगाना, उससे वराबर काम करके लेना, वो घोड़े से, वो है घोड़सवार का काम, अब वो घोड़ा शादी में नाचनी का खोड़ा बनाना, की तांगे का खोड़ा बनाना, या रेस का खोड़ा बनाना, यह किसके तो हमारा जो subconscious mind या unconscious mind है जिसमें 90% ताकत है वो है घोड़ा और उसको control जो करने वाला है वो है conscious mind तो NLP में होता क्या है कि हमारा conscious mind है वो conscious mind मतलब घोड़ सबार unconscious mind को कैसे control करना और उससे काम कैसे कर लेना जितना ज्यादा हो सबके उतना ज्यादा जितना quality work होंगा उतना अच्छा quality work effective करके लेना और वो जो training है conscious mind से subconscious mind का मतलब conscious mind में जानकारी कर लेना NLP का को से उससे और वो जो जानकारी हमको मिली है, वो जो ट्रेनिंग है, वो ट्रेनिंग के माध्यम से घोड़े को कंट्रोल में लाना, मतलब इन शॉट यह है NLP, अब NLP जो है, उसके 6 स्थम्भ हैं, और वो 6 स्थम्भों के ऊपर पुरा NLP खड़ा है, मतलब पई या कॉलम्स, सबसे पहला और बहुत म है वो है यू, और यू मतलब यू, आए, और यू, तो जो भी जीवन में हो रहा है, वो मेरी वज़े से हो रहा है, उसका कारणी बुद मैं हूँ, और मैं ही करता धरता हूँ, मेरे कारण हो रहा है, और जो भी अच्छा हो रहा है, वो मेरी कारण हो रहा है, यू, तो यह प जिक्र करना यहां भी मुश्किल है। फिर NLP के कुछ Presuppositions है। Presuppositions इसका मतलब कुछ Beliefs, कुछ धारनाय है। और वो धारनाय जो है, वो धारनाय NLP के उसके उपर NLP रचा हुआ है, और वो धारनाय का इस्तेमाल हमने करना है, वो धारनाय जो NLP में बताई हुई है, वो धारनाय जो है उनका इस्तेमाल करके subconscious mind को काम में लगाने का। अब उसमें धारनाय कुंसी है? एक यह example आपको मैं देता हूँ, एक धारनाय इसी है उसमें, there are no failures, there are only feedbacks, इसका मतलब यह है कि वही failure नाम की चीज कोई होती नहीं है, एक तो आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आपको success मिलेगा, यह आपको experience मिलेगा, इसलिए एक तो आप successful है, यह आपको yes नहीं मिला तो उसको हम बोलते है, आपको experience मिला, जैसा थामसरवा एडिसन का आपको example मालूम है कि एक हजार, उसमें 10 हजार experiments किये और उसके बाद में electric bulb की खोज किया, तो थामसरवा एडिसन को पूछा कि आपने 10 हजार experiments किये और बाद में electric bulb की खोज आपने किये, तो 999-12 fail हो गए, तो आपको कैसा लगा, उसमें क्या बड़ी बात है, 9999 तरीके या 9999 ऐसे experiments मुझे मालूम हो गए, कि जो experiment है जो तरीके मैं करता हूँ, तो electric bulb की खोज होती नहीं, there are only experiences, अनुभव है, तो success है या experience है, ऐसे काफी सारे presuppositions है, कि जिसका इस्तिमाल हम करते है और हमारा जो conscious mind है, घोड़ सवार, वो घोड़े को control में काभू में लाएंगा या ला सकता है, NLP के पूरे workshop में, पूरे जो teaching है उसमें, काफी सारी exercise है, काफी सारे techniques है, तो यह technique है for example, कि जो bad memories जो है, उसको साफ कैसे करना जिमाग में से, so washing out bad memories, पि नमबर एक, नमबर दो है, एक बहुती powerful technique है, कि switch technique से, हमारे subconscious mind में, जो भी कोई inadequacy है, या अपयश है, या जो भी कुछ धारणा है हमारे दिमाग में घलत से बैठी हुई है, या कोई डर है, तो वो सब पुरा निकल जाता है, पि तीसरा जो है, वह anchoring, anchoring में होता क्या है कि, हम anchors हमारे body में create करते हैं, और जो भी उल्लसित, उत्साइट जो state है, बहुत ही energetic, enthusiastic, happiness की state, जो होती है, वो उल्लसित, happiness, satisfaction वाली, energetic वाली state, वो state को हम anchoring करते हैं, anchoring मतलब, ऐसा hook, hoodie, तो वो करके, फिर हम जब चाहे तब यह state हम ला सकते हैं, खुशियों की state, energy की state, ऐसा जब चाहे तब, उसका एक experimented technique है, और वो NLB हमको सिखाती है, anchoring, फिर और एक है, circle of influence, यह circle of confidence, तो उसमें ऐसे एक exercise है हो, imaginary exercise, जहां-जहां आपको confidence नहीं है, तो वहां-वहां का imagination करो, जहां-जहां confidence आपको है, वहां का imagination करो, और वह एक exercise के माध्यम से, confidence नहीं है, नहीं है, वह city में, confidence वाली city को लाओ, और उसके लिए भी anchoring किया होगा है, और एक circle में खड़े रहे के, वह पूरा, एक acid अपने, अपना, एक liquid जो है, वह liquid अपने body के ऊपर पूरा पूरा जा रहा है, और imagination करके, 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 पूरा confidence आरहा है, वह काफी सारा time-tension exercise है, specially उसके लिए है, तो circle of influence नाम के exercise है, वह exercise करते हैं, उससे confidence में बहुत सारा फरक परता है, भय निकल सकता है, फिर एक neurological alignment करके exercise होती है, यह neurological alignment क्या है, क्या होता है कि हमारे environment में, बाते होते रही हैं, जो भी कुछ, और उसका representation हमारे दिमाग में होता है, मतलब environment में एक है, actually में, और डूसरा है हमारे दिमाग में, for example, समझें अभी मैंने बोला कि Mumbai, Bombay, तो Bombay, actually Bombay है, और डूसरा representation मेरे दिमाग में है, हर बात का होता है, तो जैसा एक तो environment है, वह environment मेरा कैसा है, environment supportive है कि नहीं है, फिर एक neurological level है behavior की, कि मैं वह environment मेरा behavior में कैसा करता हूँ, फिर तीसरा जो एक level है, neurological level, वह capability की, उसमें मैं कैसे, मेरी capability से मैं काम करता की नहीं करता, फिर चवती level है values and beliefs उसकी, पांचवी level है identity की और छटवी level है purpose की, तो यह जो अलग-अलग levels बहार है और हमारे दिमाग में हैं, तो उसका दोनों का alignment और हमारे दिमाग में जो अलग-अलग level से यह छे, उसका alignment करना, और उससे बहतरी results cost करना, तो उसको neurological alignment exercise बहुत ही powerful exercise है और वो भी NLP में किया जाती है, फिर NLP का communication model है, उसका काफी सा राम इसमें study करते है कि communication model है क्या, communication model इसका मतलब यह है कि वाता और में जो भी घटना हो रही है, वो घटनाओं का representation, उसको बहुत है personal internal representation दिमाग में होता है, मतलब कुछ भी हो गया, तो वैसे के वैसे मेरे दिमाग में जाता नहीं है, जो भी कोई घटना होई, तो वो घटना को एक तो च्छान के, filter करके, उसमें कोई अपना मिर्च मसारा डालके, उसमें इसे कुछ निकालके, उसको distort तोड़ मरोड करके अंदर जाता है, और एक हमारी धारनाएं बनती है, हमारे thoughts बनते है, तो जब thoughts है, उसको बोलते, event one एक बाहर का event है, उस तो भी वातारण में हुआ, और अंदर का एक event two, event one और event two, यह जो है, यह अलग-अलग होते है, क्योंकि जो actually हुआ, वो हुआ, दिमाग में हमारे वो नहीं है, तो event one और event two को match कितना हम ज़्यादा अच्छा कर सकते है, या event two जो है दिमाग में, वो कितना close हम event one के साथ में ला सकते है, उसके उपर काफी हमारी success, relationships निर पर होगी है, तो communication model हम उसमें सिखाते रहते है, NLP में, कि what is communication model of NLP, अना दर एक जो presupposition अभी में बात कर रहा था, वो है कि map is not a territory, वो इसको, मतलब इसको जुड़ा हुआ है, कि map मेरा है, कि समझे अभी Bombay का map है, तो मेरे दिमाग में Bombay का map है, मगर मैं जब actually Bombay जाता हूं, या Bombay जाता हूं, तो Bombay अलग है, उसका map जा है, वो अलग है दिमाग में, वैसे ही, कोई भी event हो रहा है, कोई भी घटना हो रही है, तो वो घटना वातारण में हो रही है, उसका map में दिमाग में बना के रखा हुआ है, अब मेरे conscious mind का ये काम है, जो map में अंदर बना के मेरी सासुमा खडू है, मेरी सासुमा मुझे बहुत तकलिफ देती है, अब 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 मेरी सासुमा मुझे बहुत तकलिफ दे तो इसका मतलब उसमें यह लगा है कि मुझे सासुमा ने टाइम पे खाने के लिए पूछा नहीं, इसका मतलब मेरी सासुमा मुझे प्यार नहीं करती, इसका कोई संबन नहीं है, मगर मैप क्या बना हुआ है, मैप यह बना हुआ है कि मेरी सासुमा मेरे से प्यार नहीं करती, एक्चुली वातारण में क्या है एक्चुली वातारण में उसने टाइम पे खाने को नहीं गुलाया इतना ही है और टाइम पे मतलग कौन सा टाइम यह भी कोई ठहरावा नहीं है तो प्रिसपोजिशन एनलपी का यह है कि मैप इस नाद टेरिटरी फिर और सारी काफी एक्जर साइब ऐनलपी में तो रिजल्ट्स एनलपी रिजल्ट्स के लिए बहुत ही सजक है बहुत ही अटेंशन ऐसे उपर आउटकम के ओपर इम्फसिस किया जाता है क्योंकि हमारा जो भी कोई काम करते है कुछ भी हम जो कर रहे है हमारा मकसद है कि उसमें से आउटकम निकलना है उसके लिए हम करते हैं, तो आउटकम कैसा बहतरीन हम निकालेंगे, जो हम कोई भी काम करते हैं वहां से, और आउटकम निकालने के लिए हमने क्या-क्या करना चाहिए, वो रिजल्ट पाने के लिए हमने क्या-क्या करना चाहिए, तो वो आउटकम बेस्ट निकालना है, उसके बारे में फिर काफी सारी exercises है, फिर bubble exercise है, जैसे काफी exercises है, कि जो exercise के माध्यम से घोड़ सवार जो है, मतला हमारा conscious mind, वो अपने subconscious mind को train करेगा, तो ये आपको जबी मौका आता है, तो आप ये NLP, Neuralinguistic Programming, ये प्रोग्राम आप जरूरी कीजिएगा, और अपने आपको एक अलग लेवल पर आप लेके जाएंगे, तो definitely अपने life में आप successful हो जाएंगे, तो आपको बहुत-बहुत best wishes, शुबह कामना है, thank you very much. झाल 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